हेलो एवरीवन दिस इस लोट कुमार गर्ग एड यू और वाचिंग मैं चैनल एजुकेशा सिंप्लिफाइट बाइ ओसी टीसी सो फ्रेंट्स इन दिस टॉपिक यू आप बॉड़ी कैप्टीज इन हुमन बॉड़ी ठीक है फ्रेंट्स तो सबसे पहले तो आपको यह कहना च क्राइट एज तो घौन जानice सो मुझी नें से के क्राइट इस फिकन दॉऑ जाल पर है जिस में मेंने मने बत्यात है कि एजुकेशों ul्क फ्रॉड सstar कैके आप उसे भी देख सकते हैं और समझ सकते के वाट दो कशेशन भाबविन अजुचेशन लल ऐक इनल तो इस साइकोलोजी और फार्मेशी नर्सिंग और मैनी मोर वीडियो रिलेटर तो एजुकेशन तो फ्रेंट्स अगर आप नाइन टैंथ क्लास में पढ़ रहे हैं जा फिर प्लस्वाल प्लस्वाल मेडिकल कर रहे हैं जा फिर नीड की त्यारी कर रहे हैं ठीक है आपने बड़ी-ब कुछ यह अगर आपको पता कि हुमन बॉड़ी के अंदर सिस्टम कितने हैं मैं खुद 8 सास से कोचिंग दे रहा हूं नीड के लिए तो मैंने बहुत सारे बच्चों को 9 10 प्लस 1 प्लस 2 बनों को पुच्छा है कि हमारी बॉड़ी में सिस्टम कितने होते हैं तो कोई 6 बतात संथाग स्की जिस्टम है जिसको एपसिशी सटम है इंटेग्ल इंटेंधरू लुक्तर सिस्टम है तो ऐसे यह से यह पिर बोड़ी में हैं तो अपने आप से यह पूछे कि हमारे अंदर body cavity होती क्या है और कितने types की cavity होती है उसको कहते क्या है ठीक है तो यह आपको मैं बहुत ही simplify भी में समझाने वाला हूँ body cavities के बारे में so let's start so friends in human body क्या है देखो human body is complex system consists of various organs ठीक है complex body है हमारी various organ systems की बनी हुई है और that function together to form a single unit मतलब हमारी body के अंदर जो 11 के 11 systems है वो सब coordination and integration way में काम करते हुए एक single unit की तरह काम perform करते हैं okay so these organ belong to different body cavities so cavities कौन सी है friends these are cranial cavity and spinal cavity cavity तो पहले क्या है देखो cranial cavity and spinal cavity जो है उन दोनों cavity को मिलाकर हम dorsal cavity बोलते हैं और उसके बाद है हमारा thoracic cavity abdominal cavity pelvic cavity इन तीनों को मिलाकर हम collectively ventral cavity बोलते हैं ठीक है तो यहां पी मैंने इस cavity का जो डियाग्राम है दे रखा है बोड के उपर आप देखिए सबसे पहले क्या है को यह cranial cavity है हमारी ठीक है तो cranial cavity में हमारा क्या आता है फ्रेंट्स cranial cavity includes brain meninges and CSF ठीक है ब्रें के अंदर जो meninges जो होती है ब्रें के उपर protective layer होती है जैसे कि पाया मेटर डूरा मेटर एड अरेकनोड स्पेस तो तीन तरह की हमारी में ब्रेंट्स है ब्रें हो गया और CSF that is cerebral spinal fluid ठीक है तो जो तीनों चीज़े यह है यह किसमे है cranial cavity में this is the part called cranial cavity so friend next हमरा आता है spinal cavity spinal cavity क्या है through which spinal cord extends so friends this is the spinal cavity and this is the spinal cord spinal cord हमारा spinal cavity के अंदर से extend करता है next हमरा आता है thoracic cavity which protect the heart and the lungs so friends here you can see the thoracic cavity here ठीक है तो इस thoracic cavity में हमारे है lungs and heart जिसको यह thoracic cavity जो प्रोटेक्ट करती है next हमारा यहां पर आता है abdominal cavity this is the abdominal cavity and it includes kidney liver stomach small intestine large intestine gallbladder spleen and pancreas ठीक है तो जितने भी यह soft organs है these all are located in the abdominal cavity and last में हमारा आता है फ्रेंट्स प्रेंट्स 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 यह रही हमारे जिसमें हमारे reproductive organs आते हैं pelvic cavity क्या है it includes lower digestive system बत्रों digestive system का lower part and whole part of the reproductive system are included in the pelvic cavity ठीक है तो अगर आज के बाद आपको कहीं भी कोशन आता है कि human body में कितनी cavities है dorsal cavity क्या है ventral cavity क्या है किस cavity के अंदर कौन से organ है तो आपको exactly यह पता होना चाहिए ठीक है किसी भी exam में complete exam यह question आ सकता है including the question आ सकता है कि मतलब जो एक हमारा organ है जिसे brain हो किस cavity में है ठीक है जा हमारा heart है हमारे lungs है उसको कौन सी cavity protect करती है तो अभी 9th 10th level में भी आपको यह question बड़े अराम से अगर आ गया तो आप इसको अराम से attempt कर पाओगे क्योंकि मेरे channel में आपको ऐसे वीडियो मिले वाले हैं जो आपको national international world school के teacher नहीं बताते ठीक है को कि बहुत सारी ऐसी तमाम हजारों लाखों ऐसी terms आती है biology में और advanced biology में जिसको teacher ना तो वो क्या करते हैं आपको समझाते हैं और YouTube पे अगर आपको कोई वीडियो में मिलेगा तो वह बहुत advanced English में हुएगा जो कि आपको simplify way में समझ नहीं आएगा सो मेरे चैनल पे आपको हर चीज़ simplify way में समझ आएगी सो keep watching and thanks a lot